मेरा फर्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि जो पर के अधीन है उसके लिए एक शब्द बताएं। तो उसके लिए एक शब्द होगा पराधीन। जो पर के अधीन है उसको बोलते हैं पराधीन, मतलब दूसरा के अधीन में है वो, ठीक ना, मतलब स्वतंत्र नहीं है वो, दूसरा के अधीन। जो दूसरा के अधीन होता है, पर का मतलब होता है दूसरा, मतलब जो दूसरा के अधीन होता है उसको बोलते हैं पराधीन। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो कह रहा है कि कुआं खोदना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? कुआं खोदना, तो कुआं खोदना मुहावरे का जो अर्थ होता है इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, हानि पहुंचाने का प्रयत्न करना, यत्न करना। यत्न का मतलब होता है कोशिश करना, ठीक ना, हानि पहुंचाने का कोशिश करना, इस बात को याद रखिएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर तीसरा कह रहा है, क्वेश्चन नंबर तीसरा, ठीक ना, क्वेश्चन नंबर आप थ्री के देखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर आपको जो थ्री कह रहा है कि छ का उच्चारण स्थान क्या है? छ का उच्चारण स्थान क्या है? तो छ का उच्चारण स्थान है आपका तालु। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। छ का उच्चारण स्थान क्या है? तालु। इस बात को आपको याद रखना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका चार की ओर। क्वेश्चन नंबर चार आपको कह रहा है कि महा ओजस्वी, महाओजस्वी का संधि विच्छेद क्या होगा? महाओजस्वी का संधि विच्छेद क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, महाजोर ओजस्वी। इसमें गुण संधि का यूज हुआ है, ठीक ना, अ जोड़ ओ मिलके बनता है औ, ठीक ना। महा में आ आया है, महा में आ आया, में ओ आया, तो आ जोड़ ओ बनता है औ, मा महोजस्वी हो गया। मतलब महोजस्वी का संधि विच्छेद क्या होगा? महाजोड़ ओजस्वी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच को हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, शुद्ध शब्द कौन है? तो शुद्ध शब्द आपका दैहिक है, दैहिक। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छः चलते हैं, देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः आपको कह रहा है गिरोह शब्द कौन संज्ञा है? गिरोह शब्द कौन संज्ञा है? आप बताइए। गिरोह शब्द का अर्थ होता है झुंड, गैंग। गिरोह को बोलते हैं गैंग, इंग्लिश में बोलते हैं गिरोह को गैंग। तो गैंग क्या है? समूहवाचक है, जहाँ पर झुंड का बोध हो रहा है, ठीक ना। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर छः का ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा समूहवाचक। गिरोह शब्द कौन संज्ञा है? तो समूहवाचक। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। नारी शब्द क्या है? तो नारी आपका स्त्रीलिंग है। नारी क्या है आपका? एक स्त्रीलिंग है, ठीक ना। इस बात को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर हम आठ की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ आपसे कह रहा है कि घर से लौट, घर से लौटा हुआ लड़का किस कारक का उदाहरण है? तो अपादान कारक का उदाहरण है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्योंकि जब लड़का घर से लौट रहा है तो घर को त्याग करके चल रहा होगा, मतलब घर को छोड़कर और कहीं दूसरा पर, दूसरा स्थान पर जा रहा है, मतलब घर को छोड़ रहा है, मतलब घर से अलग हो रहा है लड़का। अपादान कारक, क्या कि अपादान का होता है जो कारक चिन्ह होता है, अपादान से जुदाई, जैसे पेड़ से पत्ते गिरता है, ये भी अपादान कारक उदाहरण है। क्यों? क्योंकि पत्तियां जो हो रहा है वो पेड़ से अलग हो रहा है। ठीक उसी प्रकार, ठीक ना, घर, घर को छोड़कर लड़का कहीं दूसरा जगह पर जा रहा है, लौट रहा है, घर से लौट रहा है छोड़कर, तो उसका मतलब घर को छोड़ दिया, मतलब यह अपादान कारक का ये भी उदाहरण है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि वे देखता है किस काल का उदाहरण है? वे देखता है, हाय आ गया, मतलब वर्तमान काल का उदाहरण है। एक नौ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, वह देखता है किस कारक का उदाहरण है? तो वर्तमान काल का। अगर ऐसे रहता वह वे देखता था तो भूतकाल का हो जाता, अगर ऐसे रहता वे देखता होगा तो भविष्यत काल हो जाता। बट यहाँ पर है वे, वे देखता है, मतलब वर्तमान काल की बात हो रही है, ठीक ना, प्रेजेंट की बात हो रही है, ठीक ना। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर दस देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर दस को और हम चल दिए। क्वेश्चन नंबर दस आपसे कह रहा है कि विमुख शब्द में उपसर्ग क्या है? विमुख शब्द में उपसर्ग क्या है? बी, वी, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा वी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है आपसे कि भारतीय संविधान का निर्माता किसे कहा जाता है? भारतीय संविधान का निर्माता किसे कहा जाता है? भीमराव अंबेडकर, क्योंकि भीमराव अंबेडकर ने ही संविधान को लिखा था, ठीक ना, इस बात को याद रखिएगा। और संविधान को दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन में लिखा गया था। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है कि सेन साहब की पांचों लड़कियां कैसी थी? तो बड़ी सुशील थी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। सेन साहब के पांचों लड़कियां कैसी थी? बहुत सुशील, बहुत अच्छी थी। लेकिन इसका एक बेटा था जिसका नाम था खोखा, ठीक ना, वो बहुत बदमाश था, वो कारों को तोड़ फोड़ वही करता था। तो पांचों लड़कियां क्या थी? सुशील। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर देखते हैं, कह रहा है कि यूनान व रोम के संपूर्ण साहित्य से कहीं अधिक विशाल क्या है? यूनान व रो, रोम के साहित्य से कहीं अधिक विशाल क्या है? संस्कृत भाषा और साहित्य।
ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। कहने का अर्थ है कि यूनान का जो साहित्य है और रोम का जो साहित्य है उससे भी पुराना जो साहित्य है, बड़ा जो साहित्य है वो संस्कृत भाषा का साहित्य है। इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि हमारा जो संस्कृत भाषा है वो यूनान और रोम के साहित्य से भी क्या है, पुराना है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि नाखून का बढ़ना किसका परिणाम है? नाखून का बढ़ना किसका परिणाम है? ठीक ना, तो मनुष्य की अंध सहज सहजात वृत्ति का। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नाखून का बढ़ना किसका परिणाम है? तो नाखून का बढ़ना पशु वृत्ति की भी पहचान है और मनुष्य की अंध सह सहजात वृत्ति का भी पहचान है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। इस बात को आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि हिंदी तथा इसकी विविध बोलियां किस लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी तथा इसके जितना भी बोलने वाला भाषा है वह देवनागरी भाषा में लिखी जाती है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, देवनागरी। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि मित्र मिलन शीर्षक कहानी का संग्रह किसकी रचना है? मित्र मिलन शीर्षक कहानी का संग्रह किसकी रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा अमरकांत। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? अमरकांत। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर से देखिए कि मित्र मिलन शीर्षक कहानी संग्रह किसकी रचना है? तो अमरकांत का। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपसे कह रहा है कि लेखक की पत्नी, लेखक की पत्नी के रिश्तेदार रिश्तेदार जो था वो किस दिन आए थे? लेखक के पत्नी के जो रिश्तेदार थे वो किस दिन आए थे? तो रविवार के दिन आए थे, रविवार के दिन आए थे। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन कर रहा है, लेखक रामविलास शर्मा कब से कब तक भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के महामंत्री रहे? ठीक ना, मतलब लेखक रामविलास शर्मा कब से कब तक भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के महामंत्री रहे? तो इसका आंसर करेक्ट आंसर होगा आपका उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी तक। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी तक। इस बात को याद रखिएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर से क्वेश्चन एक बार रीडिंग कर देते हैं। चलिए क्वेश्चन कह रहा है कि लेखक रामविलास शर्मा कब से कब तक भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के महामंत्री रहे? तो उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी तक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपसे द्वंद्वात्मक भौतिकवाद मनुष्य की चेतना को आर्थिक संबंधों से प्रभावित मानते हुए उसकी सापेक्ष स्वाधीनता स्वीकार करता है। यह पंक्ति किस पाठ की है? इसका करेक्ट आंसर होगा आपका, इस बात को याद रखिएगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा परंपरा का मूल्यांकन। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। इस बात को आपको याद रखिएगा। फिर से क्वेश्चन को रीड कर देते हैं कि द्वंद्वात्मक भौतिकवाद मनुष्य की चेतना को आर्थिक संबंधों को प्रभावित मानते हुए उसके सापेक्ष स्वाधीनता स्वीकार करता है। यह पंक्ति किस पा यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो परंपरा का मूल्यांकन का। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन बीस कर रहे आपसे कि नेपाल में बिरजू महाराज के एक रिश्तेदार थे जिनका नाम क्या था? तो हरि हरलाल हरिहर लाल इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कह रहा है कि ईश्वर पेटलीकर ईश्वर पेटलीकर कहाँ के लोकप्रिय कथाकार है? ईश्वर पेटलीकर कहाँ के लोकप्रिय कथाकार है? इसका करेक्ट आंसर होगा आपका गुजरात का। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। चलते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर बाईस आपसे कह रहा है कि धरती कब तक घूमेगी, कैसी कहानी है? धरती कब तक घूमेगी कैसी कहानी है? तो सामाजिक कहानी है, क्योंकि सीता अपने ही घर में घुटन महसूस कर रही थी इस कहानी में, ठीक ना। इस बात को याद रखिएगा। चार तीन बेटा को रहते हुए सीता को अच्छा से ध्यान नहीं दिया जा रहा था खाने के लिए, और उसको कुछ मतलब पूछा नहीं जा रहा था, जिसके कारण सीता को अपने ही घर में घुटन महसूस हो रहा था, ठीक ना। तो मतलब ये सामाजिक कहानी है। धरती कब तक घूमेगी कैसी कहानी है? सामाजिक कहानी है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तेईस नंबर, अगले दिन सीता ने क्या किया? अगले दिन सीता ने अपना घर को छोड़ दिया। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस को हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस आपसे कह रहा है कि पपाती बेहोश क्यों पड़ी थी? पपाती बेहोश क्यों पड़ी थी? तो उसका तेज बुखार था। ऑप्शन सी, पपाती बेहोश क्यों पड़ी थी? तेज बुखार के कारण। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस को देखते हैं। मंगू कब से पागल था? मंगू कब से पागल थी? तो जन्म से पागल थी। मंगू कब से पागल थी? तो मंगू जन्म से ही पागल थी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। इस बात का आपको याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर। क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपसे कह रहा है कि क्वेश्चन छब्बीस कह रहा है कि पागलों का अस्पताल में उपद्रवी, उपद्रवी मतलब जो उपद्रवी का अर्थ होता है कि जो मतलब ख-, मतलब क्या शरारती रहेगा। उपद्रवी मतलब क्या होता है? शरारती मतलब खच्चर, ठीक ना, बदमाश जिसको हम बोल सकते हैं। पागलों के अस्पताल में उपद्रवी मरीजों को कैसे रखा जाता है? मतलब जो मरीज, ठीक ना, मतलब वैसा मरीज जो उपद्रवी थे, जो बदमाश थे, जो बदमाशी करते थे, उसको कैसे रखा जाता था? तो कमरे में बंद करके रखा जाता था ताकि दूसरे पागल को वह कष्ट न पहुंचाए, दुख न दे, इसलिए उस पागल मरीज को कमरे में बंद करके रखा जाता था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपसे कह रहा है कि मंगू को अस्पताल में भर्ती कराने के लिए माँ के पुत्र ने किसका ऑर्डर प्राप्त किया? तो डॉक्टर से। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। मंगू को अस्पताल में भर्ती कराने के लिए माँ के पुत्र ने किसका ऑर्डर प्राप्त किया? तो डॉक्टर का। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि लक्ष्मी अपने दोनों लड़कियों और छोटे बेटों को सुलाकर कहाँ गई? लक्ष्मी अपने दोनों लड़कियों और छोटे बेटों को सुलाकर कहाँ गई? तो गुहाल में, ठीक ना। गुहाल मतलब पुकारने, क्योंकि लक्ष्मी के गांव में बाढ़, बाढ़ आने वाला था, इसलिए वह गुहार लगाने गई थी, पुकारने गई थी कि आप पहले से सतर्क हो जाइए। क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है, क्वेश्चन नंबर उनतीस, अरे अपनी अमीरी दिखाने के लिए रसमलाई भेजी है क्या? यह किसने कहा था? तो नारायण के पत्नी भौरी ने बोली थी, ठीक ना। यह सीता कहानी में कर है, मतलब धरती कब तक घूमेगी उसी कहानी का यह पात्र है, ठीक ना। और फिर से क्वेश्चन आपको उनतीस नंबर पढ़ के सुना देते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस को फिर से आपको पढ़ के हम सुना देते हैं। कह रहा है कि अरे अपनी अमीरी दिखाने के लिए रस, रस, रसमलाई भेजी है क्या? यह किसने कहा था? तो नारायण की पत्नी भौरी ने कहा था। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं। वल्ली अमाल से कहा, वल्ली अमाल से कहाँ के डॉक्टर ने पपाती को लेकर मदुरई जाने के लिए कहा? तो गांव के। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी। फिर से क्वेश्चन को देख लीजिए, वल्ली अमाल से कहाँ के डॉक्टरों ने पपाती को लेकर मदुरई जाने के लिए कहा था? तो गांव के डॉक्टर ने कहा था कि इसको शहर के बड़े हॉस्पिटल में ले जाइए, यहाँ पर ठीक नहीं हो पा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस कह रहा है कि सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन अज्ञेय के पिता के क्या नाम था? इसका करेक्ट आंसर होगा option B, doctor Hiranand Shastri. Question number बत्तीस की ओर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, क्वेश्चन नंबर आपसे बत्तीस कह रहा है कि धूप वर्षी पर अंतरिक्ष से नहीं फटी, धूप बरसी पर अंतरिक्ष से नहीं फटी मिट्टी से, धूप बरसी पर अंतरिक्ष से नहीं फटी से, फटी मिट्टी से। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस कर रहे हैं, चक्रव्यूह किनकी रचना है? तो चक्रव्यूह जो रचना है वह आपका कुंवर नारायण का है। किसका है? कुंवर नारायण का। चक्रव्यूह किनकी रचना है? कुंवर नारायण का। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कर रहा है कि कवित्री अनामिका के पिता का क्या नाम था? कवित्री अनामिका के पिता का क्या नाम था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका श्याम नंदन किशोर। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन सी। पैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि घरे सा लुढ़कता हुआ उसका घर किस पर आकर थमक जाता है? घरे से, घरे सा मतलब घरे सा मतलब घरे का जैसा लुढ़कता हुआ उसका घर किस पर आकर थमक जाता है? तो ग पर। ऑप्शन बी इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस कह रहा है कि लौट कर आऊँगा फिर शीर्षक कविता किनकी रचना है? लौट कर आऊँगा फिर शीर्षक कविता किनकी रचना है? तो जीवनानंद दास की। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा जीवनानंद दास। क्वेश्चन नंबर सैंतीस की ओर हम देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपसे बोल रहा है कि रेनर मारिया रिल्के की काव्य शैली क्या है? रेनर मारिया रिल्के की काव्य शैली क्या है? तो गीतात्मक। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा गीतात्मक। क्वेश्चन नंबर हम अड़तीस की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर आपसे अड़तीस कह रहा है कि कवि रेनर मारिया रिल्के किनके चरणों में छाले पर जाने की बात करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्रभु के। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। प्रभु मतलब भगवान होता है। फिर से क्वेश्चन को सुन लीजिए, कवि रेनर मारिया रिल्के किनके चरणों में छाल पर जाने की बात करते हैं? तो प्रभु के। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। हम क्वेश्चन नंबर उनचालीस की ओर देखते हैं। क्वेश्चन आपको उनचालीस बोल रहा है, मेरे बिना तुम प्रभु शीर्षक कविता किस हिंदी कवि द्वारा भाषांतरित किया गया है? मेरे बिना तुम प्रभु जो कविता है इसका हिंदी अनुवाद कौन किया था? तो धर्मवीर भारती द्वारा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, धर्मवीर भारती द्वारा। क्वेश्चन नंबर चालीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस कह रहा है कि सदियों की ठंडी बुझी राख सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है, किस कविता की पंक्ति है? तो जनतंत्र का जन्म। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन आपसे इकतालीस कह रहा है कि बिलनवा और अबिनियो के बीच में कौन नदी है? बिलनवा और अबनियो के बीच में जो नदी है उस नदी का नाम है रोन नदी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। इसको और देखते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस का रहा है कि विनोद कुमार शुक्ल, विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कब हुआ था? विनोद कुमार शुक्ल का जन्म कब हुआ था? तो एक जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को विनोद कुमार शुक्ल का जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस की ओर चलते हैं। मछली छीनने की कोशिश कौन कर रहा था? तो भग्गू कर रहा था। संतू मछली लेकर भाग रहा था लेकिन भग्गू छीनने का कोशिश कर रहा था। चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि ड्योढ़ी पर आलाप, ड्योढ़ी पर आलाप यह कविता का नाम है। यह काव्य संग्रह किसकी रचना है? तो यतीन्द्र मिश्रा का। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस आपसे कह रहा है कि अरब देश में फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र जिसमें रीढ़ होती है उसे क्या कहते हैं? तो राग कहते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अरब देश में फूंक कर बजाए जाने वाला वाद्य यंत्र जिसमें नारी होता है, नारी मतलब रीढ़ होता है, जिसको हम नरकट बोलते हैं। नरकट एक प्रकार के घास होता है जो बांस के जैसा होता है, उसे क्या कहते हैं? तो राग कहते हैं। छियालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है, छियालीस नंबर आपसे क्वेश्चन, गांधी जी की स्मृति में पूरा राष्ट्र किस तारीख को उनकी जयंती मनाता है? तो दो अक्टूबर, क्योंकि महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर के दिन हुआ था अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुजरात के पोरबंदर में। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि मेरा ख्याल है कि, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि मेरा ख्याल है कि अगर व्यक्ति का चरित्र निर्माण करने में हम सफल हो जाएंगे तो समाज अपना काम आप संभाल लेगा। यह किसका विचार है? तो महात्मा गांधी को। महात्मा जी, महात्मा गांधी जी का बोले कि गांधी जी का ख्याल था कि अगर व्यक्ति का चरित्र निर्माण करने में हम सफल हो जाएंगे तो समाज अपना काम आप संभाल लेगा। यह किसका विचार था? तो गांधी जी का। अड़तालीस नंबर देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस कर रहा है आपसे कि काशी में मरण भी माना जाता है तो शुभ मतलब मंगल, ठीक ना। काशी में मरण भी काची मंगल माना जाता है, शुद्ध माना जाता है, मंगल माना जाता है, ठीक ना। और काशी में कोई व्यक्ति जाकर मर जाता है तो उसे अशुभ नहीं कहा जाता है, उसको मंगल कहा जाता है। मंगल मतलब अच्छा, मतलब कोई अच्छा कर्म किया होगा जिसके कारण वो काशी में आकर मर रहा है, ठीक ना।
उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उनचास नंबर, यतेंद्र मिश्रा ने गीतकार गुलजार, यतेंद्र मिश्रा ने गीतकार गुलजार की कविताओं को संपादन किस नाम से किया? यतेंद्र मिश्रा ने गीतकार गुलजार की कविताओं का संपादन किस नाम से किया? यादा कादा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा, यादा कादा। मछली शीर्षक कहानी में मछली और गोश्त कौन खाता था? तो मछली और गोश्त सिर्फ पिताजी ही खाते थे और कोई उसमें खाते नहीं थे। थ का उच्चारण स्थान क्या है? तो थ जो होता है वो दंत से बोला जाता है, ठीक ना। आप थ दांत के बिना, अब थ जो है थ तो दांत से सटाए बिना आप नहीं बोल सकते हैं, ठीक ना। तो जब तक दांत से नहीं सटेगा, ठीक ना, वह ध या थ ना बोला पाएगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। फिर से क्वेश्चन देखिए कि ध का उच्चारण स्थान क्या है? तो दंत। बावन नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि एक ध्वनि जब दो व्यंजनों से संयुक्त हो जाए तब क्या कहलाती है? एक ध्वनि जब दो व्यंजनों से संयुक्त हो जाए तब क्या कहलाती है? तो संयुक्त ध्वनि कहलाती है। एंड लास्ट क्वेश्चन, नाविक शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो नौ जोड़ एक, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। नाविक शब्द का संधि विच्छेद क्या होता है? नौ जोड़ एक, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक ना।